हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल फैरी लाइट्स कैसे हैं आप उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आमजोन और मीशो हॉल जिसमें मैंने कुछ सूट्स लिए मैं हैं चलिए स्टार्ट करती हूँ अपने फर्स सूट से यह है अमजोन से फर्स सूट 500 रुपीज का है यह और यह रियोन कॉटन का ब्लैक सूट है यह है डिबल एकसल साइज और यह बहुत अच्छा वाला ब्लैक कलर का सूट है इस पर ग्रीन कलर के थ्रेट से इंबोईट्री की हूई है इसका प्लाजो यह है अब नीचे चोड़ा सा उस पर वार्टी की हूई है इस पर भी यह प्लेन नहीं है सबसे इछी बात इसकी है और आप देख सकते हैं यह लास्टिक रगई हुई है इसमें तो इसको अच्छे से आप इस्तमाल कर सकते हैं प्रचनी से यह प्लाजो चोडा वाला है और बहुत ही अच्छा वाब्रेक और यह जो मैंने कैट्टिल हटा रही हूं मैं ये कैटल मैंने खुद ही मैंने इसको रियाइवाई किया ये मेरे अब पढ़ी हुई थी बहुत पुरानी सी और अगर आप इसको देखना चाते हैंगे मैंने कैसे बनाई है तो उसके लिए आप कमेंट करें मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को शेयर करें और अगर आप कुछ और भी हॉल्स देखना चाते हैं या कोई भी चीज कर रिव्यू चाते हैं तो मुझे आप कमेंट करके बताएं तो मैं आपके लिए लेके आऊंगी थेंक यू और फ्रेंड्स ये देखिए अब आज आता है इसका कुर्ता ब्लैक कलर का सेम ब्रिवान भाही कपड़ा है जो प्लाजो में और उसी थ्रेट से इसमें भी इंबोईडरी की हुई है और इसका नेक आप देख रहे हैं राउंड नेक है और इसके उपर राउंड नेक पे आगे की तरफ इसमें इनी ने बनाया हुआ है इंबोईडरी से की हुआ है जिससे डिजाइन है बहुत अच्छा ग्रीन कलर का ब्राइट ब्लैक के साथ ये कॉमनेशन बहुत अच्छा लग रहा है इसमें आप ग्रीन कलर के तो पट्टे के साथ लेंगे तो बहुत प्यारा लगेगा ये सूट और आगे से बिलकुल आगे नीचे प्लेन है बैक में प्लेन ये स्ट्रेट कॉरता है और इसकी स्लीव्स है थ्री फोर्ट स्लीव्स है उस पे भी वही मुज़ई है जो प्लाजों पी की हुई है बहुत ही प्यारा सा सूट है अगर ग्रीन बहुत अच्छा सा दुबटा ले या ऐसे भी पहने तो बहुत ही प्यारा सा सूट लगेगा देखने में वेर करने में बहुत ही अराम दे है यह मतलब बहुत अच्छे से आप डेली में इसको यूज कर सकते हो आगे बिल सूट मेरा फेवरिट सूट है यह मैंने मेशों से लिए यह 601 रूपीस का है बहुत ही प्यारा सूट है मेरा तो फ्रेंड्स इसका जो प्लाजो है वो है प्लेन ब्लाक कलर का और आप देख सकते हैं यह चोड़ा वाला प्लाजो है इसमें भी लास्टिक दी हुई है ब्लेक कलर का प्लाजो है इसमें कोई ब्लेन है यह बहुत अच्छा वाला रियोन कोटन है यह भी देख रहे हैं आप बहुत ही प्यारा सा cotton, dragon cotton का प्लाजोय चौड़ा, इसमें कुछ बना नहीं है लेकिन fabric बहुत ही प्यारा सा इसका है, औरunter समाजाती है इसके कुरते के बारी और कुरता बहुत ही प्यारा है ये black and white में इसका neck कुरते वाले neck का है design इकतम इसमें पट्टी देके detailing की हुई है इसकी और थोड़े से collar है और आप देख सकते हो कि straight कुरती है ये इसमें sleeves भी three-fourth sleeves है इसमें भी कोई virginny plain sleeves pure cotton बहुत ही अच्छा फाब्रिक बहुत ही अच्छा वाला soft fabric है इसका आप आजाती है ये दोबट्टे की बारी तो ये दोबट्टा बहुत ही प्यारा पिस्ता green color है इसके उपर fabric painting की हुई है आप देख सकते हो आचल पे पूरे दोबट्टे पे नहीं है बहुत ही प्यारा ये बहुत ही चोड़ा बहुत ही soft fabric है इसका बहुत ही प्यारा वाला कलर है आप देख सकते हैं, मैं यहाँ दिखा रही हूँ आपको यह कितना चोड़ा सा रोबटा है बहुत ही लेंद बहुत अच्छी है चोड़ाई बहुत अच्छी है और यह प्रिंट आप देख रही है, फैबरिक प्रिंटिंग है और यहाँ नहीं पता कि वाश के बाद कैसा हो गई है बट यह अभी बहुत प्यारा बहुत ही प्यारा सा सूट है और नेक्स्ट आ जाता है मेरा ड्री کलर का सूट है इस पे यह प्लाजो है और कुरती है और यह प्लाजो का फैपरिक है cotton खादी वाला जो होता ना खादी cotton फैसा है कुछ मोटा वाला यहाँ पर नीचे इसमें detailing में नीने white lace लगाए हुई है और इसमें elastic है यह भी बहुत प्यारा वाला gray color भी बहुत प्यारा सा है बहुत dark नहीं होत light और कपड़ा तो बहुत अच्छा वाला cotton है और यह चोड़ा वाला नहीं छोटा वाला प्लास वे बहुत ही अच्छा वाला है यह पैनने पर बहुत अच्छा लग रही है इसकी last आ जाती है इसकी बारी कुर्ते की और इस पर भी round neck है आगे 10 लगभग 10 इंचिस में portly buttons लगे हुए है तीन-तीन करके थोड़े-थोड़े gap पे round neck है कॉलर वाला आगे पीछे एक्तम plain है यह और आगे rubber print किया हुआ है golden and white से बहुत ही प्यार है देखने में नहीं लग रहा है कि wash करने में color चूट जाएगा पर अभी बहुत प्यारा सा shade है यह पीछे plain आगे fabric painting वाला color है इसमें white और golden और sleeves quarter sleeves है लेकिन पीछे वाली half sleeves इसमें gray हैं और इसके बाद आगे वाली थोड़ा सा bash type में लगाया हुआ है क्या कहेंगे वही है lace लगा के इसकी detailing किये बहुत ही प्यारा वाला fabric है इसका बहुत ही पहने पर बहुत decent size thank you for watching मेरी चैनल को subscribe करें like करें share करें